Welcome to the channel Guide Pharma Line आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं B Pharma 3rd Year 6th semester के subject Herbal Drug Technology के topic लेहा के बारे में आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि लेहा क्या होता है इसको कैसे prepare किया जाता है इनको बनाने के समय किन किन चीजों की हमें जरूरत होती है और इसके साथ ही साथ इनकी precautions क्या क्या है और उसके examples के बारे में बात करेंगे तो चलिए आज की वीडियो को start करते हैं तो सबसे पहले हम लेहा की definition देख लेते हैं कि लेहा की definition क्या है तो लेहा की definition क्या है It is a semi-solid preparation of the drug prepared with the addition of jaggery, sugar और sugar candy and boiled with the prescribed drug juice or decoction तो मतलब क्या है लेहा एक semi-solid preparation है जैसे कि आपने allopathic में semi-solid preparation में आप जो है cream देखते हो कोई भी gel देखते हो तो वो क्या है semi-solid preparation है कोई भी ointment देखते हो इसे तरीके से आयर्वेदिक semi-solid preparation जो होती है वो लेहा लेहा क्या है आयर्वेदिक semi-solid preparation है तो लेहा semi-solid preparation है इनको बनाने के लिए हमें drug जो भी drug होगी prescribed drug के साथ हमें jaggery या निगुड को यूज करना पड़ेगा या फिर sugar को यूज करना पड़ेगा या फिर sugar की candies को यूज करना पड़ेगा इसके साथ ही साथ जब हम लेहा को prepare करते हैं तो जो drug होती है जो जिस भी चीज का हम लेहा prepare कर रहे होंगे उनमें जो भी drug prescribed होती है उन ड्रगों के हम decoction को भी यूज कर सकते हैं या फिर उन ड्रगों के liquid को यूज कर सकते हैं यानि कि उन ड्रगों के juice को यूज कर सकते हैं तो और इसके साथ ही साथ अगर जो drug है अगर उस decoction फ़र्म में है तो हम उस drug के decoction या फिर उस drug के जूस को भी यूस कर सकते हैं तो लेहा की definition यह होती है तो मतलब क्या है यह जो semi solid preparation है लेहा की यह लेहा का semi solid preparation है इनको बनाने के लिए हमें तो एक prescribed drug चाहिए होगी जिस भी substance का लेहा होगा उसके साथ ही साथ उसको semi solid बनाने के लिए हमें jaggery की जरूरत होगी, sugar की जरूरत होगी या फिर sugar candy की जरूरत होगी इन में से किसी एक जीज को हम use करेंगे और इसके साथ हम अपनी जो drug होगी prescribed drug उसका decoction या फिर उसको as a juice form या फिर liquid form में use कर सकते हैं अब क्या है इसके एक्जामपल देख लेते हैं तो इसका पहला एक्जामपल है वह चौनप्राश जो होता है क्योंकि आपने चौनप्राश देखा होगा उसमें क्या है herbal medicine से prepare किया जाता है चौनप्राश आमला होता है different medicines जो होती है उनके combination से चौनप्राश को prepare किया जाता है तो चौनप्राश का consistency है वह semi-solid consistency का होता है तो चौनप्राश क्या है एक ayurvedic preparation है और semi-solid preparation है और यह किस तरीके की यह क्या है यह लेहा है यानि कि यह preparation है यह लेहा की category में आएगा next example है अश्वगंधी लेहम तो लेह को हम लेहम भी बोलते हैं तो इसका next example है अश्वगंधी लेहम तो यह हो गया इसके examples की बात अब हम इसके ingredients के बारे में दिख लेते हैं कि लेहा को prepare करते समय हमें किन-किन चीज़ों की जरूरत पड़ती है तो जो हमारी पहली requirement है वो है खसाया या फिर decoction जैसा कि हमने आप को आश्वा और अरिस्था में बताया हुआ है कि खसाया को ही हम decoction बोलते हैं तो इसमें हमें decoction चाहिए होगा और decoction किस चीज का चाहिए होगा decoction जो होगा वो प्रिस्क्राइब ड्रग का होगा जो भी ड्रग होंगी उनका decoction होगा इसके पार next है हमारा गुल शरकरा और sugar candy तो next हम जो चीज यूज करेंगे लेहा के preparation में जो हमारा next ingredient है वो है जैगरी या फिर गुल या फिर sugar candy जो की हमने definition में भी देख लिया है तो यह हमारे next ingredient होगा third ingredient है हमारा चूरना या फिर ड्रग तो चूरना यह जैसा कि हमने आपको जो हमारे previous वीडियो थी वो चूर बोलते हैं अब हमारा next ingredient क्या है next ingredient है चूरना तो चूरना क्या होता है इसके हमने एक detailed वीडियो बनाया हुआ है जो कि इसका previous वीडियो था चूरना पे तो चूरना में क्या है जब हम herbal medicine कर के drug को हम powder form यूज करते हैं तो उसको हम चूरना बोलते हैं तो यह जो preparation है लेहा की इ टाइल तो इसकी चूर में कर रिक्षी करेंगे अब नेक्सच है हमारी गर्तिका तो घ्रिंटिगा है next जो हमारा ingredient है वह है घ्रिटिका मतलब ही होता है तो इसको भी हम exact С ग्रैलम क करेंगे या फिर टैलम को भी हम्यूज करेंगे टैलम मतलब किसी भी तरिके का ऑय अगर जो तो हमारा preparation उसमें अगर किसी भी तरीके का तैलम होगा तो वो specific तैलम को भी हम use करेंगे और next ingredient है हमारा madhu, madhu यानि की honey, तो honey को भी हम use करते हैं, तो यह वो 5 basic ingredients हैं, जिनकी combination से हम leha को prepare करते हैं, तो अब हम बात कर लेते हैं, leha के procedure के बारे में कि कैसे हम leha को prepare करेंगे, तो इ यह जो लेहा का preparation है, यह basically three steps से बना है, और इन तीनो steps को करने के बाद last भी हमें leha obtain होता है, तो जो हमारा पहला step है वो है, पहले step में basically हम जो ingredient हमारा jaggery था, गुड था, उसको use करके हम first step को prepare करते हैं, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो हमारा first step है, उसमें क्या करेंगे, गुड या फिर jaggery को लेंगे, इसके बाद liquid या फिर decoction को हम लेंगे, तो गुड या फिर jaggery और liquid या फिर जो भी हमारा decoction होगा drug उसको लेंगे, और लेने के पाद हम इनको strain करेंगे, और इसमें से foreign material को निकालेंगे, और उसके बाद हम इस first step को complete करेंगे, तो अब इसका प्रोसेदर क्या है तो देखिए गुड़ प्लस जैगरी इन दोने में से मतब गुड़ प्लस जैगरी ले लेके उसके बाद अगर यहाँ पर शुगर कैंडी भी हो सकता है शुगर भी हो सकता है उसके बाद उसके साथ हम क्या लेंगे लिक्विड और डिकॉक्शन को लेंगे उसके according हमारा जो decoction होगा उसको हम लेंगे उन दोनों को mix करेंगे यानि decoction या फिर जो drugs का juice होगा उसको लेकि उसमें हम sugar या फिर jaggery या फिर good को add करेंगे करने के बाद हम क्या करेंगे तो उसको हम चानेंगे अब किसी भी चीज को स्ट्रेंड के जाता है unwanted चीजों को हटाने के लिए स्ट्रेंड के जाता है तो हम इसको स्ट्रेंड करेंगे जिससे कि हमारा जो unwanted particles होंगे foreign materials होंगे वह निकल जाएंगे निकलने के बाद हम क्या करेंगे, strain करने के बाद हम इसको करेंगे, boil, boil over a moderate fire, तो पहले इसके बाद next step के है, strain to remove the foreign particles, ठीक है, foreign particles को remove करने के लिए, strain कर दिया, next step क्या होगा, boil over moderate heat, то boil over moderate heat में क्या करेंगे, मौडरेट हीट में हम इस जो सलूशन हमारे पास आ गया था उसको बॉइल करेंगे तो देखिए यहां पे जब हमने लिक्विड और जैगरी को डाला तो यहां पे एक स्टेप और आएगा मिक्सिंग का हमें जैगरी और लिक्विड जो हमारा लिक्विड होगा उसके साथ हमें अपने जो डिकॉक्षन होगा उसको मिक्स करना होगा उसके बाद हमें चांडना पड़ेगा क्योंकि कभी-कभी अगर आप गुड को कभी पानी में डिजॉल्फ करिए तो उसमें कुछ फिवें मोड्रेट फॉयर फाइर देमिया आज पर हम इस अलूशन को बड़ करेंगे अब करने का जरूत कियों है अब क्यों कर रहे है तो next step क्या है इसके बाद हम क्या करेंगी बाइल करने के बाध अब बैस्सटों क्या करेंगे तो नेफले में वन पाक कर ऑ lead when हमें इस solution को बॉयल करना है इस solution को moderate heat पर हमें इस solution को heat करना है लेकिन हमें heat कब तक करना है हमें heat तब तक करना है जब तक यह solution में हमने अपनी drug का decoction और जो हमारा sweetening जो material है यानी की जागरी आ फिर गुड है यह जब इन दोनों का जो हमारा solution है वो क्या हो जाए वो इस consistency में हो जाना चाहिए कि जब हम उस solution को अपनी finger में ले तो उस finger में वो thread create करें जैसे कि मतलब क्या हुआ कि जब हम इस solution को लेंगे तो पाक पाक इस thread का मतलब यह जो solution है जैगरी प्लस decoction वो thread हो जाना चाहिए thread in the sense क्या है कि जब हम उस solution को अपनी finger से press finger में लेकि जब उसको finger से ऐसे करें तो अब उसमें एक thread का formation होना चाहिए जैसा कि आपने चाशनी के preparation में देखा होगा कि जब कभी भी घर में कोई मीठा चीज बनता है जिसमें हम चाशनी का जाते हैं उसको हम detection करने का यही चीज होता है यही प्रसीजर होता है कि अगर चाशनी को चेक करेंगे कि हाँ यह चाशनी बन चुकिंगर टेस्ट करते हैं इस Satgrat प्लिशट्त में उस सिलूशन को लेगे और उसके पगसर अपनी धुना फिंगर से जब उसको इस तरीके से यहां थेखान को ज norm 注ब तो जब आग वो निभी ठाहीं構ोंना चाहिए घ्जा अंधाल... जब हम इसको फिंगर की बीच में प्रेस करें तो यह थ्राडी हो जाना चाहिए थ्राड का फॉर्मेशन होना चाहिए तब या फिर वन इट श्रिंक इन दे वाटर विदाउट गेट इसली डिजॉल्व तो अगर अपने चाशनी का जो टेस्टिंग होता है घरों में उसमें यही चीज़ करते हैं या तो आप फिंगर से प्रेस कर लीजे या फिर उसकी एक ड्राप वाटर में डिजॉल्व कर दीजिए तो वह क्या होगा इसली डिजॉल्व नहीं होगा वाटम में वह स्टाल हो जाता है जब चाशनी फुल प्रिपेर हो जाती है तब यही चीज हम यहां पर भी कर रहे हैं यहां तो हम फिंगर टेस्ट करेंगे कि यह प्रिपेर हो चुका है और फिर हम उसको वाटर में डिजॉल्व करेंगे क्या यह डिजॉल्व हो रहा है अगर तो डिजॉल्व हो रहा है तो मतलब कि यह प्रिपेर नहीं हुआ है और अगर यह डिजॉ उनाते हैं तो उसमें हम उसको भी कभी कभी हम पाक बोल देते हैं तो वही चीज यहां पर भी है जब वो solution थ्रडी हो जाए या फिर सेटल हो जाए bottom में तो इसका मतलब आपका first step complete हो चुका है ठीक है जब यह step complete हो जाएगा तो हमें क्या करना है it should be removed from the fire हमें इसको fire से हटा लेना है क्योंकि अगर आप इसके बाद इसको फिर से करोगे तो यह solution जो होगा वो जल जाएगा तो इसको fire से हमें हटा लेना है हटाने के बाद अब हम next step में आएंगे तो next step में हम क्या करेंगे चूरना fine powder added in small quantities and stir to form homogeneous mixture तो second step में हम क्या करते हैं जैसा कि हमने आपको बताया कि इसमें से खसाया यूज हो गया गोड़ यूज हो गया next जो हमारा ingredient था चूरना चूरना कि की हरबर ट्रग का पाउडर फॉर्म होगा तो इस step में हम यह जो चूरना है उसको हम इस solution यहां इस सिलूशन हे हमारे पास में सोलूशन जू पाक उप्टें हुआ है उसमें हम इसको डालेंगे तो क्या है fine powder इसका हम डालेंगे small quantities में धीरे धीरे करके जितनी भी quantities prescribed की गई होंगे इखटा नहीं डालना है धीरे धीरे करके हमें डालते जाना है इस तरह के से prescribed चुना की quantities को हम डालेंगे डालेंगे इस टेयर करेंगे और इसके बार क्या हो जाएगा हमें करना है prepare to homogeneous mixture याने कि हमें इसको اس को इसके हम स्टेयर कर रहे हैं कि एक समान mixture prepared हो जाए हो मोझेइस mixture prepared हो जाए कि वो जो चूंन है वो हर जगा पे equally तो इसलिए हम धीरे धीरे उसमें से होमोजीनेस निक्षे बनाने के लिए थोड़ा थोड़ा लेकि शेक कर रहे हैं फिर लेके मिक्स कर रहे हैं तो यह हम सेकेंड स्टेप में कर लेंगे और यह चूणना होगा यह हर्बल रग का चूणना होगा जो कि according to the formulation prescribed किया गया होगा यह हो गया अब नेक्स स्टेप के हम बात कर लेते हैं तो यह हमने यहां पर क्या-क्या यूज कर लिया हमने खसाया यूज कर लिया सरकड़ा गुड़ी यूज कर लिया चूणना यूज किया अब बचता है हमारा घृतिका यानि घी और हनी तो अब हम क्या करेंगे अगर according to the formulation घी या फिर तेल है कोई भी प्रिस्क्राइब तेल है या फिर घी है तो उसको हम एड करेंगे third step में तो तो तेलम की प्रप्रेशन इस होट एंड मिक्स ट्वेल तो क्योंकि आपने देखा हुआ कि कभी भी अगर वाट जब भी आपको भी आप घी डाल के खाओ सब्जी में की डाल के खाओ तो हमेंसा क्या प्रफर करते हैं कि जो दाल या फिर सब्जीयां होती है इसमें जब वह हम गरम करते है फिर में घी डालते हैं जिससे कि वह इजली डिजॉल हो जाता है होता है ना कि नॉर्मल प्रोसीजर है हम लोग खाने में यूज करते हैं सेम यही प्रोसीजर यहां पर भी है जब आपको ऑईल या फिर घी को यूज करना है तो वह अवरॉल डिस्ट्रिब्यूट हो यह इसके अबला नेक्स्ट हमारा जो इसी स्टेप में नेक्स्ट जीज क्या है कि अब हमारा बचता है मधू या फिर हनी तो अगर प्रिप्रेशन में हनी है तो हनी को हमें हीटर टाइम पर नहीं करना है हनी जिब हमारी प्रिप्रेशन कोल हो जाएगी तब हम एड़ तो honey को हम add last, सबसे last में हम honey को add करेंगे जब ये preparation हमारी cool हो जाएगी, जब ये preparation ठंडी हो जाएगी तो हम honey को use करेंगे, तो इस तरीके से ये तीनों ही steps को follow करके हम किसी भी लेहा को prepare करते हैं, तो ये होता है लेहा का preparation तो ये है वो सारे procedure जिनकी help से हम लेहा को prepare करते हैं, अब हम बात कर लेते हैं characteristic features के बारे में कि लेहा को prepare करते हैं, हमें किन-किन characteristic features पे ध्यान रखना चाहिए तो जो हमारा पहरा characteristic feature है, वो क्या है, if metal, अगर preparation में किसी भी तरीके का metal है Metal अगर है किसी भी preparation में लेहा कि कोई भी preparation है जिसमें Metal अगर है तो उस case में हमें metal की भस्म को यूज करना है जैसा कि आपने जहां पे हमने example लिया है चवन प्राश का तो चवन प्राश एक नॉर्मल चवन प्राश आता है एक सोना जो होगी आपको अगर आपको कोई को इसा जो है तो आपको इस नोगता है तो आपको उसमें कि भस्मा해주फ करना पड़ेगा जैसे कि स्वान भस्म को यूज करोगे, सिल्वर भस्म को यूज करेंगे, तो इस तरीके से हम according to the preparation, जिस भी metal को prescribed किया गया होगा, उसकी भस्म को यूज करेंगे, हमारी जो preparation है, उसको create करेंगे, तो यह होता है हमारा first characteristic, next क्या है, लेहा नाइधर भी hard नौर भी thick, तो जो यह लेहा है हमने यह तो कहा कि यह semi-solid preparation है, लेकिन इसकी consistency ना तो बहुत ज़्यादा hard होनी चाहिए, और ना ही बहुत ज़्यादा lose होनी चाहिए, मतलब क्या है, कि इसकी consistency ऐसी बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, कि बहुत ही hard हो जाए, या फिर बहुत ही पतली हो जाए, तो क्या है, लेहा को प्रिपेर करते समय इन चीजों का ध्यानक ना चाहिए, कि क्योंकि हमने आपको बताया है, जैसे ही पाक प्रिपेर हो तुरंत आपको fire से हटा लेना है, और उसके बाद उसकी consistency हो होना चाहिए, और इसकी consistency बिल्कुल hard नहीं, इतनी भी hard नहीं होना चाहिए, कि उसक पतला नहीं होना चाहिए, कि उसको use करते हैं, वो semi-solid हो, semi-solid की consistency में उसको रहना ही चाहिए, तो इसमें ना तो ज़्यादा थिक होना चाहिए, और नहीं ज़्यादा hard होना चाहिए, तो यह characteristic features हैं लेहा के, इसके लामा अगर हम लेहा के shelf life की बात करें, तो जो लेहा होता है, उसको कोशिश करने चाहिए, कि कोशिश क्या करने चाहिए, कि should be used in a one year, तो हम अगर लिहा use कर रहे हैं, तो उसको एक साल के अंदर-अंदर हमें खतम कर देना चाहिए, manufacturing के एक साल तक, उसका जो potency होता है, वो जादा होता है, तो क्या है, should be used in one year for high potency, तो ऐसा नहीं कि हाँ, उसके potency कम हो जाएगी, तो जो effect मिल रहा होगा, वो आपको थोड़ा मिलेगा, तो इसलिए लेहा को जो हम use करें, तो उसकी manufacturing से एक साल के भीतर ही लेहा को use कर ले, उसको जादा दिनों तक use करने पर उसकी potency कम होने लगती है, तो यह होगी overall लेहा की बात, तो आई हो पाच का ये वीडियो आप सभी को समझ में आये होगा, मिलते हैं नेक्स वीडियो में जिसमें हम लेहा के standardization के बारे में बात करेंगे, तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में, thank you